पूर्णागिरी धाम में चल रहे मेले के दोरान ठेकेदान ने बिजली की चोरी की जिसकी सूचना मिलते ही विजली विभाग के गर्मचारी मौके पर पहुचे और उन्होंने ठेकेदार पर कारवाई करते हुए बिजली केबल जबत की इन दिनों उत्राखन चमपावाज जिले में पूर्णागिरी धाम मेला चल रहा है जो हर साल तीन महीने के लिए चलता है लेकिन इस बार प्रदेश के मुख्याव मुख्यमंतरी पुस्कर सिंग धामी ने मेले को वर्स भर चलाने का निर्दिश दिया है जिसके लिए मेले की बिजली विवस्था बनाय रखने के लिए सरकार ने इसका ठेका दिया था लेकिन ठेकेदार बिजली विभाग को ही चक्मा देकर बिजली की चोरी कर मेले में बिजली की आपूर्ती कर रहा था जिसकी सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे लाइन माइन ने ठेकेदार के स पहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है। इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे। ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुचाई जाएगे। योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुलक है। योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है। योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन डंबर 0752700800 एवं वेबसाइड cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है। वो खबरें जो आपके काम की है। वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है। हर आम और खास से चुड़े मसले। हर मसले का सटीक विश्लेश। हम करते हैं सत्यका अनवेशा। तखलनीूस आपके ख़रें। आप देख रहे हैं तखलनीूस